तो दोस्तों आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं फ्रैजाइल नाम की हॉरर मूवी को, जो कि 2005 में रिलीज हुई थी और इस मूवी को जैमे बैलेगिरो ने डायरेक्ट किया था। तो अब बिना देर के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की स्टार्टिंग में हमें टीवी न्यूज के थ्रू पता चलता है कि एक हॉस्पिटल जिसका नाम मर्सी फॉल हॉस्पिटल होता है, जो कि बहुत ओल्ड हो गया था और इसी वजह से उस हॉस्पिटल के सारे पेशेंट्स को सेंट जेम्स नाम के हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जा रहा था। लेकिन सेंट जेम्स हॉस्पिटल के पास वाले रेलवे स्टेशन ट्रैक पर एक हादसा हो जाता है और इसी वजह से उस हादसे में जितने भी लोग घायल थे उनका इलाज सेंट जेम्स हॉस्पिटल में हो रहा था और इसी वजह से मर्सी फॉल्स के पेशेंट्स को वहां जाने के लिए इंतजार करना होगा, ऐसा न्यूज में बता रहे थे। अब हम सुजन नाम के एक लड़की को देख पाते हैं जो कि उसी हॉस्पिटल में नर्स का काम करती थी। वो हॉस्पिटल के सामान को पैक कर रही होती है, तभी उसके पास Maggie नाम की एक और लड़की आती है और वो उसे कहने लगती है कि वो भी उसके साथ चल रही है। सुजन Maggie को डांट कर उसे रूम में भेज देती है। हमें यहाँ पर यह नहीं बताया जाता कि Maggie किसकी बात कर रही है। खैर Maggie जब अपने बेड पर आती है तब उसके पास एक बच्चा सो रहा होता है जो कि अचानक से उठकर चिल्लाने लगता है, जिसे सुनकर डॉक्टर रॉबर्ट और सुजन उसे एक्सरे वाले रूम में ले जाते हैं, जहां डॉक्टर उसका एक्सरे करता है। डॉक्टर सुजन से पूछता है कि क्या उसे पूरा यकीन है कि वो बेड पर से गिरा नहीं था, तो सुजन जो है वो डॉक्टर को हाँ में जवाब देती है। एक्सरे के बाद उन्हें पता चलता है कि साइमन के पैर की हड्डी टूटी हुई है, जो कि इम्पॉसिबल था। अब किसी की भी हड्डी सोते हुए कैसे टूट सकती है। सुजन डर के मारे कहती है कि यहाँ कुछ ठीक नहीं है, पर डॉक्टर उसकी बात नजरअंदाज कर देता है। जब डॉक्टर उसका एक और बार एक्सरे करता है तब वो चौंक जाता है, क्योंकि साइमन के पैर में दो जगह फ्रैक्चर्स थे, जो कि बहुत अजीब बात थी। अब सीन शिफ्ट होता है और हम एमी को देख पाते हैं, जिसे हॉस्पिटल में सुजन की जगह पर काम करने के लिए रखा हुआ था, क्योंकि सुजन 2 दिन की छुट्टी पर गई थी। खैर एमी को पिक करने के लिए रॉय आता है, जो कि हॉस्पिटल का एक वर्कर था। वो जब हॉस्पिटल में आती है तब उसे मिस फोल्डर मिलती है, जिसने एमी को हायर किया था। मिस फोल्डर उसे बताती है इस हॉस्पिटल में गिनती के ही कुछ स्टाफ्स और पेशेंट्स बचे हुए हैं। खैर जब वो लिफ्ट में जाते हैं तब एमी नोटिस करती है कि लिफ्ट में सेकंड फ्लोर का स्विच था ही नहीं, जिस पर होल्डर उसे कहती है कि सेकंड फ्लोर 1959 में ही बंद कर दिया गया था। इसके बाद एमी हेलन से मिलती है, जो कि डे शिफ्ट में होती है और एमी की वहां पर नाइट शिफ्ट थी। एमी का काम ये था कि उसे वहां के 8 बच्चों का ध्यान रखना था। हेलन जो है वो बच्चों को एमी से इंट्रोड्यूस करवाती है, जिसके बाद एमी सबसे मिलती है और एमी जो है वो Maggie से भी बात करती है। एमी को Maggie से बात करते हुए ये पता चलता है कि असल में वो अनाथ है और एमी भी अनाथ थी। उसके बाद उस वार्ड में साइमन को लाया जाता है और यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि साइमन को इस हॉस्पिटल से लंदन में शिफ्ट किया जा रहा है, वो भी उसके ट्रीटमेंट के लिए। यहाँ सीन शिफ्ट होकर नाइट में आ जाता है, जहाँ पर एमी की नाइट शिफ्ट थी। हेलन उसे गुड लक कहकर वहां से चली जाती है। सब बच्चे सोने की तैयारी करते हैं, जहाँ एमी Maggie के पास आती है। Maggie एमी से कहती है कि वो शार्लेट से ब्लॉक के थ्रू बात करती है, जो कि सेकंड फ्लोर पर रहती है। एमी उसकी बात को मजाक समझकर उसे गुड नाइट बोलकर चली जाती है। थोड़ी देर बाद सेकंड फ्लोर से बहुत जोर से आवाज आने लगती है, जिसे सुनकर सभी बच्चे डर जाते हैं। एमी उन्हें शांत करती है। इस पर Maggie एमी से कहती है कि वो शार्लेट है जो कि नाराज है, पर एमी उसकी बातों को इग्नोर कर देती है because उसे ये लग रहा था कि सेकंड फ्लोर तो कब का बंद हो चुका है। नेक्स्ट डे हम स्कूल के बाहर एक हेलीकॉप्टर को देख पाते हैं जो कि साइमन को लंदन ले जाने के लिए आया था। अब एमी जो है वो रॉय के पास जाती है और उसे शार्लेट के बारे में पूछने लगती है, जिस पर रॉय उसे बताता है कि मैगी ऐसी अकेली व्यक्ति नहीं है जिसने शार्लेट की बात की है। इससे पहले भी कई सारे बच्चों ने शार्लेट का जिक्र किया हुआ है। रॉय उसे कहता है कि शार्लेट बस एक झूठी कहानी है, इसलिए उसकी फिक्र करने की कोई भी जरूरत तुम्हें नहीं है। नेक्स्ट सीन में हम एमी को साइमन के साथ लिफ्ट में देखते हैं जो कि सरप्राइजिंगली सेकंड फ्लोर पर जाकर रुक जाती है। साइमन ये देखकर कहता है कि मैकेनिकल गर्ल उसे मारना चाहती है। और गाइस मैं आपको बता दूं कि मैकेनिकल गर्ल शार्लेट का ही दूसरा नाम था। जिसके बाद लिफ्ट जो है वो ग्राउंड फ्लोर पर आकर रुक जाती है और उसके बाद साइमन को हॉस्पिटल ले जाया जाता है। इसके बाद रात में मैगी एमी से पूछती है कि क्या उसने शार्लेट को देखा है, क्योंकि आज एमी सेकंड फ्लोर पर गई थी। जिस पर एमी कहती है कि उसने वहां पर किसी को भी नहीं देखा और वो मैगी को कहती है कि ये सब तुम्हारा भ्रम है, असल में शार्लेट नहीं है। मैगी उसे उल्टा कहती है कि नहीं, तुम गलत हो, because Charlotte ने ही साइमन को नुकसान पहुंचाया है। जब एमी साइमन का एक्सरे देखती है तो उसे पता चलता है कि पहले साइमन की सिर्फ एक हड्डी टूटी हुई थी और उसके बाद जब डॉक्टर ने दोबारा उसका एक्सरे किया तब उन्हें उसकी दूसरी हड्डी भी टूटी हुई मिली। जिसके बाद एमी डॉक्टर रॉबर्ट से इसके बारे में पूछने लगती है तो डॉक्टर रॉबर्ट एमी से कहता है कि उसे भी नहीं पता कि ये किस वजह से हुआ है। उसके बाद एमी समझ जाती है कि जरूर इस बारे में सुजन को पता होगा। नेक्स्ट डे एमी सुजन से मिलने के लिए जाती है, जहां पर जाकर उसे पता चलता है कि सुजन की कार एक्सीडेंट में मौत हो गई है। जिसके बाद वो हॉस्पिटल में सबको ये बात बताती है। इधर रॉय बच्चों को एक कार्टून मूवी बता रहा होता है और उस कार्टून को सब बच्चे देख रहे थे। उस मूवी के क्लाइमैक्स में प्रिंस अपनी प्रिंसेस को जगाने के लिए उसे किस करता है, जिसे देखकर मैगी बहुत खुश होती है। रात में जब एमी और मैगी बात कर रहे थे तब एमी साइमन के बेडशीट को हिलते हुए नोटिस करती है, जिसके बाद वो इस बात को डॉक्टर रॉबर्ट को बताती है, पर डॉक्टर रॉबर्ट उस पर यकीन नहीं करता because Simon को तो कब का शिफ्ट कर दिया गया था। नेक्स्ट डे एमी दो पैरानॉर्मल एक्सपर्ट के पास जाती है, जहां पर पहले सुजैन भी आई हुई थी। ये पैरानॉर्मल एक्सपर्ट एमी को ये भी बताते हैं कि दूसरे वर्ल्ड के लोग हमारे वर्ल्ड में उसी के पास रहते हैं जिनसे वो प्यार करते हैं। एमी जब हॉस्पिटल जाती है तब वो रॉय के साथ उन बच्चों के फाइल्स को देखती है जिसने शार्लेट को देखा था, पर हैरानी वाली बात ये थी कि वो सब मर चुके थे, जिसका मतलब ये था कि जिस भी व्यक्ति को शार्लेट दिखती थी वो मारे जाते थे। नेक्स्ट सीन में एमी मैगी के पास आती है जिसकी तबीयत खराब थी। वो उससे पूछती है कि क्या उसने सच में शार्लेट को देखा है, तब मैगी उसे हाँ कहती है। उधर रॉय जब बच्चों के खिलौने समेट रहा होता है तब वहाँ पर वो खिलौने वाले बॉक्स अपने आप हिलते हैं। रॉय ये देखकर डर जाता है, जिसके बाद रॉय के शरीर की भी जो कुछ हड्डियां थी वो भी अपने आप क्रैक होने लगती है और रॉय अपने सामने किसी को देखता है जिसने मेटालिक ऑब्जेक्ट्स पहन रखे थे। वो रॉय को खिड़की से बाहर फेंक देती है, जिसके बाद रॉय की डेथ हो जाती है। एमी ये सब कुछ देखने के बाद मिस फोल्डर को कहती है कि इस हॉस्पिटल में कुछ तो पैरानॉर्मल हो रहा है। एमी मिस फोल्डर से उस हॉस्पिटल से जल्दी निकलने के लिए कहती है। तब फोल्डर उसकी बात ना सुन के उसके पास्ट को लेकर उसे ताना मारने लगती है। एमी की केयरलेस के कारण ही एक बच्चे की पास्ट में डेथ हुई थी, पर अब एमी ये ठान लेती है कि वो अब हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठ सकती, इसलिए वो खुद ही सेकंड फ्लोर पर जाके छानबीन करने लगती है। वो आगे जाने लगती है और आगे बढ़ते हुए वो एट the end Charlotte के कमरे में पहुंच जाती है, जहां पर एक फोटोग्राफ पर शार्लेट एंड मैंडी लिखा हुआ था। वहां से उसे एक रील भी मिल जाती है। तभी वहां पर शार्लेट आ जाती है और उसके साथ वहां पर अचानक से मैगी भी आ जाती है, जो तुरंत एमी को वहां से भागने के लिए कहती है। जल्दी जल्दी में मैगी का रुमाल वहीं पर गिर जाता है। जब एमी वापस नीचे आती है तब वो डॉक्टर रॉबर्ट को वो फोटोग्राफ दिखाती है और डॉक्टर रॉबर्ट और एमी हॉस्पिटल की हिस्ट्री चेक करते हैं, जहां पर उन्हें कोई भी शार्लेट नाम की पेशेंट का रिकॉर्ड नहीं मिलता। जिसके बाद ये दोनों मिलकर वो रील चलाते हैं जिसे एमी लेकर आई हुई थी। उस रील वीडियो में हमें एक लड़की दिखाई जाती है जिसे रेयर बोन डिसीज थी और इस बीमारी में विक्टिम की बोन्स कमजोर हो जाती है और बोन्स अपने आप फ्रैक्चर होने लगती है, जिसे देखने के बाद एमी रॉबर्ट से कहती है कि उसे लगता है कि शार्लेट की आत्मा आज भी हॉस्पिटल में है और वो लोगों को उसी तरीके से दर्द देना चाहती है जिस तरह उसे पास्ट में दर्द हुआ था। तब रॉबर्ट कहता है कि ये 40 साल पहले हुआ था और अब उनके साथ ये क्यों हो रहा है। तब एमी कहती है कि उसने भी शार्लेट को देखा है, जिसके बाद हॉस्पिटल की सीलिंग गिरने लगती है, जिसके बाद रॉबर्ट को उस पर भरोसा हो जाता है। वो सब वहां से निकलने की तैयारी कर रहे होते हैं। तब वो सेंट जेम्स हॉस्पिटल को कॉल करते हैं ताकि वो वहां से निकल सके और यहाँ के जो पेशेंट्स हैं उन्हें उस हॉस्पिटल में शिफ्ट कर सके। पर बारिश की वजह से वहां का कॉल नहीं लग रहा था, इसलिए एमी जो है वो होल्डर के घर जाती है ताकि वो उसके घर से कॉल कर सके। इधर हीलर सब बच्चों को निकाल रहे होते हैं। जब एमी और होल्डर आ रहे होते हैं तब होल्डर एमी को बताती है कि वो बच्ची जिसे बोन डिसीज थी वो शार्लेट नहीं बल्कि मैंडी थी। शार्लेट मैंडी की नर्स थी जिनके बीच अच्छा बॉन्ड बन गया था। पर जब शार्लेट को ट्रीटमेंट के लिए दूसरे हॉस्पिटल में ले जाने की बात आई तब शार्लेट ने उसे जान से मार दिया, क्योंकि शार्लेट नहीं चाहती थी कि उसकी दोस्त मैंडी किसी दूसरे हॉस्पिटल में जाए। इसके बाद शार्लेट ने मैंडी के मेटल ऑब्जेक्ट पहनकर आत्महत्या कर ली थी और यहाँ पर ये पूरी स्टोरी क्लियर हो जाती है। उसके बाद हम रॉबर्ट को देख पाते हैं जिसने उस रील को देखकर पता लगा लिया था कि उस लड़की का नाम असल में मैंडी था और शार्लेट उसकी नर्स थी। अब ये सब कुछ जो हो रहा था ये क्यों हो रहा था ये एमी समझ जाती है। असल में गाइस शार्लेट जो है वो इस हॉस्पिटल में रह रहे सारे बच्चों से प्यार करती थी, पर जब से इस हॉस्पिटल के स्टाफ ने ये तय किया था कि वो सब लोग मिलके इस हॉस्पिटल के बच्चों को दूसरे हॉस्पिटल में शिफ्ट करेंगे तो मैंडी की आत्मा को ये बात पसंद नहीं आई। यानी कि गाइस मैंडी ये नहीं चाहती थी कि ये बच्चे कहीं दूसरी जगह पर जाए और इसलिए वो यहाँ पर सबको मार देना चाहती थी और इसलिए शार्लेट यहाँ के बच्चों की हड्डियां क्रैक कर रही थी ताकि वो बच्चे इस hospital से ना निकल पाए। अब ये सब कुछ हो ही रहा था कि तभी वहां पर मेडिकल टीम आ जाती है, जिसके बाद शार्लेट शांत हो जाती है। हमें पता चलता है कि वहां पर मैगी मिसिंग है, जो कि अपना रुमाल लेने के लिए सेकंड फ्लोर पर गई है। एमी उसे बचाने के लिए वहां पर जाती है, जिसके बाद एमी मैगी को उठाकर भागने लगती है। Then Charlotte जो है वो गुस्से में यहाँ पर जो सारी चीजें थी उसे लगातार तोड़ने लगती है, जिसकी वजह से एमी के पेट में एक आयरन रॉड घुस जाता है, जिसकी वजह से वो दोनों गिरकर सेकंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पर आ जाते हैं। Then वो मैगी को बचाने की पूरी कोशिश करती है, पर मैगी की वहीं पर डेथ हो जाती है और पेट में रॉड घुसने के कारण एमी भी अनकॉन्शियस होकर गिर जाती है। अब एमी जानती थी कि वो भी मरने वाली है, क्योंकि उसने भी शार्लेट को देख लिया था। उसके बाद एमी को सीपीआर दिया जाता है क्योंकि एमी बेजान थी, पर एमी सीपीआर से भी नहीं उठती। तब हम मैगी को देख पाते हैं जो कि असल में मैगी की आत्मा थी और वो एमी को एक किस करती है और ये ठीक वैसा ही सीन था जैसा वो बच्चे कार्टून में देख रहे थे। जिसके बाद एमी फिर से उड़ जाती है। जब वो हॉस्पिटल में होती है तब वो अपने पास मैगी का रुमाल देखती है और हम ये देख पाते हैं कि मैगी की आत्मा एमी के पास बैठी हुई है। और इसी के साथ साथ गाइस ये मूवी यहाँ पर एंड हो जाती है। यानी गाइस इस मूवी की कंसेप्ट काफी अलग थी और यहाँ पर इस मूवी में जो भी आत्माएं थी वो असल में अच्छी थी और वो अपने पास से उन बच्चों को दूर नहीं जाने देना चाहती थी और इसीलिए वो यहाँ पर तबाही मचा रही। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑल पर कर दे ताकि आपको इसी इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और गाइस मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें because recently हमारे व्यूज काफी डाउन हो चुके हैं एंड हमें सर्वाइव करने के लिए आपका सपोर्ट चाहिए, तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसी किसी अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।